नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि क्लोबिटल एनएम क्रीम का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, क्लोबिटल एनएम क्रीम को कैसे लगाना चाहिए और क्लोबिटल एनएम क्रीम की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि क्लोबिटल एनएम क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। क्लोबिटल एनएम क्रीम का उपयोग बहुत प्रकार के त्वचा रोगों में किया जाता है, जैसे त्वचा पर कोई एलर्जी होने पर, त्वचा पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर, त्वचा पर कोई फोड़ा फुंसी होने पर, त्वचा पर दाद या कोई फंगल इन्फेक्शन होने पर, डर्मेटाइटिस होने पर, सोराइसिस होने पर और एक्जिमा होने पर क्लोबिटल एनएम क्रीम का उपयोग किया जाता है। डर्मेटाइटिस, सोराइसिस और एक्जिमा होने पर त्वचा में जलन, त्वचा में खुजली, त्वचा का सूखी पपड़ी बनकर उतरना और त्वचा में सूजन व त्वचा में रेडनेस होना आदि लक्षण डर्मेटाइटिस, सोराइसिस और एक्जिमा होने पर हो सकते हैं। क्लोबिटल एनएम क्रीम त्वचा में जलन, खुजली, सूजन और त्वचा में रेडनेस को भी ठीक करती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि क्लोबिटल एनएम क्रीम को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर क्लोबिटल एनएम क्रीम को दिन में 2 बार सुबह व शाम को लगाने की सलाह देते हैं। क्लोबिटल एनएम क्रीम को प्रभावित एरिया पर एक उंगली की मदद से हल्के हाथ से फैलाकर लगाना चाहिए और क्लोबिटल एनएम क्रीम को ज्यादा रगड़ कर नहीं लगाना चाहिए। क्लोबिटल एनएम क्रीम की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको क्लोबिटल एनएम क्रीम को लगाने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि क्लोबिटल एनएम क्रीम की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में क्लोबिटल एनएम क्रीम की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में क्लोबिटल एनएम क्रीम की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे त्वचा में जलन, त्वचा में खुजली और त्वचा में सूखापन हो सकता है। ज्यादा लंबे समय तक यानी कई महीनों तक या बार बार क्लोबिटल एनएम क्रीम को लगाने से त्वचा का पतला होना, त्वचा का फटना, त्वचा में दरारें पड़ना, त्वचा के रंग में बदलाव होना, त्वचा पर बालों की ग्रोथ अधिक होना और त्वचा का लाल होना आदि side effects clobital nm cream की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि क्लोबिटल एनएम क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। क्लोबिटल एनएम क्रीम को आंख और मुंह के किनारों के पास लगाना रिकमेंडेड नहीं होता है, इसलिए क्लोबिटल एनएम क्रीम को आंख और मुंह के किनारों के पास नहीं लगाना चाहिए। क्लोबिटल एनएम क्रीम को लगातार चार सप्ताह से अधिक लगाना रिकमेंडेड नहीं होता है, क्योंकि लंबे समय तक लगातार क्लोबिटल एनएम क्रीम का उपयोग करने की वजह से साइड इफेक्ट्स होने का जोखिम अधिक हो जाता है। क्लोबिटल एनएम क्रीम को लगाने के बाद कम से कम एक घंटे तक किसी अन्य दूसरी दवा या क्रीम को नहीं लगाना चाहिए। तीन महीने से कम उम्र के बच्चों को क्लोबिटल एनएम क्रीम को लगाना रिकमेंडेड नहीं है। त्वचा पर कोई चोट लगने पर या त्वचा पर कोई घाव होने पर क्लोबिटल एनएम क्रीम को नहीं लगाना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए क्लोबिटल एनएम क्रीम का उपयोग करना रिकमेंडेड नहीं है और अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि क्लोबिटल एनएम क्रीम स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं। इसलिए ज्यादातर डॉक्टर स्तनपान करा रही महिलाओं को क्लोबिटल एनएम क्रीम को न लगाने की ही सलाह देते हैं, लेकिन ज्यादा जरूरत पड़ने पर डॉक्टर स्तनपान करा रही महिलाओं को क्लोबिटल एनएम क्रीम को लगाने की सलाह दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका क्लोबिटल एनएम क्रीम से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।